क्या हिंदुस्तान में ओबीसी की आबादी सिर्फ पांच परसेंट है? जहां भी जाते हैं हम, पिछड़े लोग मिलते हैं, ओबीसी लोग मिलते हैं, हर प्रदेश में मिलते हैं, देश की रीढ़ की हड्डी हैं, अलग अलग काम करते हैं, पांच परसेंट हो ही नहीं सकते, सवाल ही नहीं उठता। कम से कम पचास पचपन परसेंट ओबीसी वर्ग है हिंदुस्तान में। मगर यह सच्चाई, यह सच्चाई नरेंद्र मोदी जी आपको नहीं बताना चाहते। ओबीसी वर्ग को जागरूक होना पड़ेगा। आपको ठगा जा रहा है, आपकी आबादी पचास परसेंट से ज्यादा है, मगर हिंदुस्तान को चलाने में आपको पांच परसेंट भागीदारी भी नहीं मिल रही। और जब मैंने यह सवाल नरेंद्र मोदी जी के सामने पूछा, और मैं आज फिर पूछ रहा हूं, नरेंद्र मोदी जी आपने इस सवाल का जवाब क्यों नहीं दिया कि हिंदुस्तान में पचास परसेंट ओबीसी वर्ग है, उनको पांच परसेंट बजट में भागीदारी मिल रही है। आप चौबीस घंटे कहते हो ओबीसी की सरकार चला रहा हूं, आप झूठ कहते हो, आपकी सरकार ओबीसी की सरकार नहीं है। और यह बात हर ओबीसी युवा को समझनी होगी। मैं आपके भविष्य की बात कर रहा हूं। आपके साथ नरेंद्र मोदी जी और बीजेपी अन्याय कर रहे हैं। और पहला कदम आपके लिए, पहला कदम जाति जनगणना है। उसके बाद पूरे देश को पता लग जाएगा ओबीसी की आबादी, सच्ची आबादी कितनी है। नरेंद्र मोदी जी अपने एक भी भाषण में यह बात नहीं उठाते। प्रेस वाले तो उनसे सवाल पूछ नहीं सकते, प्रेस कॉन्फ्रेंस तो कभी करते नहीं है। मगर अगर आप कभी उनकी मीटिंग में, जो टीवी पे देख रहे हैं ओबीसी युवा, आप कभी उनकी मीटिंग में जाओ तो उनसे आप एक सवाल पूछो, चिल्ला के पूछो, नरेंद्र मोदी जी आप जाति जनगणना से क्यों डरते हो? कांग्रेस पार्टी ने जो जाति जनगणना के जो आंकड़े थे वो निकाले, उनको आप रिलीज क्यों नहीं कर रहे हो? यह सवाल आप पूछिए, ओबीसी युवा आप पूछिए, आपके भविष्य की बात। और मैं आपको बता रहा हूं,
Well, that was, of course, uh, Congress leader Rahul Gandhi there, who's speaking in Chhattisgarh, attacking the Modi government and also talking about how people from the backward communities are not being given their fair share and how the Congress will ensure that people who deserve what they want will in fact be given that in the state of Chhattisgarh. This is, of course, Rahul Gandhi's promise in poll-bound Chhattisgarh, and you were just listening to him speak live in the poll-bound state.